हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर विपक्ष लगातार आक्रामक नजर आ रहा है। कांग्रेस ने जेपीसी जांच की मांग की है, बीजेपी ने इसको खारिज कर दिया है। नव भारत ने इस खबर को जगह दी है। कांग्रेस और कुछ अन्य विपक्षी दलों ने sebi की प्रमुख माधवी बुच के खिलाफ हिंडनबर्ग रिसर्च के आरोपों को लेकर सोमवार को उनके इस्तीफे की मांग की है और कहा कि अदाणी समूह से जुड़े मामले की जेपीसी से जांच होनी ही चाहिए। दूसरी तरफ भाजपा ने जेपीसी से जांच कराने की मांग को खारिज करते हुए कहा कि ये भारतीय अर्थव्यवस्था को कमजोर करने और देश में निवेश को नुकसान पहुंचाने के लिए किया जा रहा ढकोसला है।
देखिए, एनबीटी ने इस खबर को फ्रंट पेज पर तरजीह दी है। हम आपको खबर भी दिखा रहे हैं। अमेरिकी कंपनी ने कहा कि sebi चीफ ने आरोप कबूले। देखिए, अब देखिए पूरा मामला जो है कहीं ना कहीं पेच उलझेगा, ये अब दिख भी पा रहा है। कांग्रेस ने कहा जेपीसी नहीं तो आंदोलन होगा, यानी कि कांग्रेस इस पूरे मसले पर अब जेपीसी जांच के लिए अड़ गई है। आपको ये भी बता दें कि अब जो आरोप लगाया है हिंडनबर्ग की ओर से, वो सीधे-सीधे sebi के ऊपर लगाया गया है। हालांकि sebi ने इस बाबत अपनी बात तो रख दी है, लेकिन कहीं ना कहीं अब ये भी कहा जा रहा है कि sebi सबूत दे। इस बीच आपको बता दें कि सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, आरोप प्रत्यारोप का दौर मानो शुरू हो गया। तो अमेरिकी कंपनी हिंडनबर्ग रिसर्च के आरोपों पर केंद्रीय कपड़ा मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि हिंडनबर्ग रिसर्च ने कांग्रेस के साथ मिलकर देश को बदनाम किया। इस अमेरिकी कंपनी पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। उधर अमेरिकी कंपनी ने कहा कि हमारी रिपोर्ट sebi प्रमुख माधवी बुच ने जवाब देते हुए कहा कि कई बातें कबूल ली गई हैं। माधवी के जवाब से पुष्टि होती है कि उनका निवेश बरमुडा यानी कि मॉरिशस के फंड में था। इसी फंड का इस्तेमाल गौतम अडानी के भाई विनोद करते थे। बहरहाल ये पूरा जो मामला है अब कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में आता जा चुकी। सत्ता पक्ष और विपक्ष अब इस मामले को लेकर आमने सामने आ खड़े।
तो बिल्कुल, अगर आप पूरे प्रकरण को समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। 2023 में थोड़ा सा पीछे जाइए, अडानी ग्रुप के ऊपर हिंडनबर्ग ने एक खुलासा किया था, जिसके बाद अडानी कंपनी के जो शेयर्स हैं उनको सीधे तौर पर बहुत सारे लॉसेस का सामना करना पड़ा था। हालांकि उसके बाद जो केंद्र सरकार है उसने एक जांच भी बैठाई थी, पर वो जांच लगभग 6 से 7 महीने के अंदर ही आ, रुक गई है, यूं समझिए कि स्थिर हो गई। उसको लेकर के विपक्ष अब एक बार फिर से हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जब सामने आई है और सीधे-सीधे sebi को घेरा गया है। sebi के चेयरपर्सन माधवी बुच और उनके पति के ऊपर निशाना साधा है कि उन्होंने सीधे अडानी कंपनीज को आ, फायदा पहुंचाया है शेल कंपनीज के थ्रू। शेल कंपनी उस तरीके की कंपनीज होती हैं जो कि शेयर मार्केट के अंदर स्लीपर सेल के तरीके से काम करती हैं और जो खरीदने बेचने का काम तो जरूर करती हैं, लेकिन उनका रिकॉर्ड कहीं पर नहीं होता, सिर्फ वो कागजों पर होती हैं।
देखिए, इससे पहले जो आरोप लगाए गए थे वो सिर्फ और सिर्फ अडानी समूह पे थे, यानी कि जब अमेरिकी जो कंपनी है पहले कटघरे में सिर्फ कंपनियों को खड़ा करती थी, लेकिन यहाँ पर इस बार जो आरोप लगाया गया वो सीधे सीधे sebi के ऊपर लगाया गया कि आपकी मिली भगत के अकॉर्डिंग ही, यानी कि आपको संज्ञान रहता है कि क्या कुछ घोटालेबाजी चल रही है, क्या कुछ घपलेबाजी चल रही है। हालांकि इसी को लेकर अब देखिए राहुल गांधी जो है पूरे मूड में है। राहुल गांधी कह रहे हैं कि आप ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी का गठन करें, इस पर आप चर्चा करें, विचार विमर्श करें, क्योंकि मसला जो है वो देश से जुड़ा हुआ है। इस बीच आपको बता दें सत्ता पक्ष कह रही है चूंकि भारत एक बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, चाहे बात ब्रिटेन की कर लीजिए, अमेरिका की कर लीजिए, इस वक्त जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं वहां के राष्ट्रों की अच्छी नहीं है। चूंकि भारत एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, इसीलिए जो विपक्ष है वो ऐसे समूह के साथ, ऐसी कंपनी के साथ सिर्फ और सिर्फ भारत को बरगलाने की कोशिश कर रहा है, यहाँ के लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहा है और छवि को धूमिल करने की कोशिश कर रहा है। बहरहाल अब देखना होगा कि मसला आगे कहां तक जाएगा।